Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. जैसा कि आज आपके सामने क्वेश्चन नंबर थर्ड है, ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है जो कि हम बात कर रहे हैं very short answer type question की, ठीक है, very short answer type question की हम बात कर रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ठीक है। और हम यहाँ पर Bsc आपका सेकेंड सेमेस्टर है, ठीक है, Bsc आपका सेकेंड सेमेस्टर है जिसमें Botany का पोर्शन पढ़ रहे हैं, ठीक है। इसमें हमने लॉन्ग आंसर और शॉर्ट आंसर को पढ़ लिया है। अब हमारा है very short answer type question जिसमें आपका थर्ड क्वेश्चन है, कह रहा है ब्रायोफाइटा के महत्वपूर्ण गुणों का वर्णन कीजिए, ठीक है, इनके इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस बताइए क्या है, या इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज क्या है ब्रायोफाइटा जगत की। तो ब्रायोफाइटा की अगर हम बात करें तो ब्रायोफाइटा जगत में जो पौधे आते हैं वो आपके बहुत छोटे छोटे पौधे होते हैं जो सामान्यतः आपके नमी या छायादार स्थानों पर जम जाते हैं। कहाँ जमते हैं आपके? नमी या छायादार स्थानों पर आपके उग आते हैं, ठीक है। तो ये आपके क्या होते हैं, नमी और छायादार स्थानों पर उगाते हैं। और इनकी अगर हम बात करें तो इनका पत्ती, जड़ और तना, पत्ती, जड़, तना, ये तीनों अलग अलग डिवाइड नहीं होते हैं, ठीक है, तीनों अलग अलग भागों में इनका शरीर विभाजित नहीं रहता है, ठीक है, ये भी इनका एक क्या है, गुण है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें इनके महत्वपूर्ण गुणों की तो एक एक करके हम जानेंगे। ब्रायोफाइटा में सामान्यतः निम्नलिखित गुण पाए जाते हैं, कौन कौन से हैं। सबसे पहला अगर हम बात करें तो कह रहा है ब्रायोफाइट नमी तथा छाया वाले स्थानों पर पाए जाते हैं। ये वो पौधे हैं छोटे छोटे जो सामान्यतः नमी या जहाँ पर छाया रहती है उन जगहों पर ये आपको मिल जाते हैं देखने को, ठीक है। ये हरे रंग के पौधे होते हैं। कैसे होते हैं आपके? हरे रंग के पौधे होते हैं, मतलब कि इनमें क्लोरोफिल प्रेजेंट रहता है। ये अपना भोजन प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा बना लेते हैं। जो जड़, पत्ती एवं तनों में विभाजित नहीं रहते हैं। किसमें? जड़, पत्ती एवं तनों में विभाजित नहीं रहते हैं। इनमें आपको जड़, पत्ती और तना तीनों आपको अलग अलग नहीं मिलेंगे, ठीक है। इनका सूखा यानी कि थैलस यकृत के आकार होता है, इसलिए इन्हें लीवर वर्ड भी कहते हैं। ये आप ये बात बहुत ही अच्छे से ध्यान रखना है कि जो आपके ब्रायोफाइट होते हैं उनको लीवर बर्ड क्यों कहते हैं। इनका सूखा या थैलस या बॉडी स्ट्रक्चर कैसा होता है, लीवर के समान होता है। किसके समान होता है? लीवर के समान होता है, इसलिए इनको लीवर बर्ड भी कहते हैं, ठीक है, ब्रायोफाइट के पौधों को। थर्ड कह रहा है आपका मुख्य पौधा गैमीटोफाइट होता है। इसका जो मेन प्लांट होता है वो कैसा होता है, गैमीटोफाइट होता है, ठीक है, उसमें गैमीट का फॉर्मेशन होता है, इसलिए क्या होता है वो गैमीटोफाइट होता है।
मुख्य पौधा आपका गैमीटोफाइट होता है। फोर्थ की अगर हम बात करें तो कह रहा है पौधा जमीन से राइजॉइड द्वारा चिपका रहता है या राइजॉइड से जुड़ा रहता है। जो पौधा होता है आपका ब्रायोफाइट का, वो जमीन से जड़ों द्वारा नहीं चिपका रहता है या जड़ों द्वारा नहीं जुड़ा रहता है। किससे जुड़ा रहता है? राइजॉइड से जुड़ा रहता है, ठीक है। किससे? राइजॉइड से। ये कुछ इस तरह की आपकी संरचनाएं होती हैं, ठीक है, कुछ इस तरह की आपकी संरचनाएं होती हैं। ये मान लो आपका क्या है, ये आपका पौधा है, ठीक है, ब्रायोफाइटा का, और इसमें बीच कुछ कहीं आपके बड्स निकल आते हैं। तो ये जो संरचनाएं होती हैं कुछ इस तरह की, ये आपके क्या कहलाते हैं, यही आपके राइजॉइड कहलाते हैं, जिनसे पौधा आपका जमीन से चिपका रहता है। राइजॉइड पानी के शोषण तथा पौधों को जमीन से चिपकाने का कार्य करते हैं। अभी जो राइजॉइड है ये क्या करते हैं, ये जमीन से पानी का अवशोषण करते हैं और पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाते हैं, ठीक है। या पौधों को पानी की आवश्यकता होती है तो वो कौन पूरी करता है, आपके राइजॉइड। और ये क्या करते हैं, ये इनको जमीन से चिपकाने का भी कार्य करते हैं। फिफ्थ अगर हम बात करें तो कह रहा है फर्टिलाइजेशन के लिए पानी आवश्यक होता है, यानी कि निषेचन के लिए इनमें पानी की आवश्यकता होती है। निषेचन तभी होगा जब पानी इनको भरपूर मिलेगा। निषेचन के बाद जाइगोट बनता है, जो स्पोरोफाइट की प्रथम अवस्था कहलाती है। तो जाइगोट को ही हम क्या कहते हैं, स्पोरोफाइट, ठीक है। जाइगोट क्या होता है आपका, स्पोरोफाइट की प्रथम अवस्था होती है। यही थोड़ा और ग्रो कर, करके क्या बन जाता है आपका, स्पोरोफाइट का फॉर्मेशन कर लेता है, ठीक है। तो फोर्थ भी हम इसी में डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। छोटा सा ही है आपका फोर्थ। क्वेश्चन नंबर फोर कह रहा है स्केल्स पर टिप्पणी कीजिए। क्या स्केल्स पर आपको टिप्पणी लिखनी है? इससे पहले हमने पढ़ा था शॉर्ट आंसर टाइप का आपका, उसमें आपका थर्ड क्वेश्चन है स्केल्स, ठीक है, उनको देख लीजिए, उसमें स्ट्रक्चर भी बना हुआ है। तो ये कह रहा है स्केल्स पर आपको क्या लिखना है, एक नोट लिखना है, ठीक है, शॉर्ट नोट। स्केल्स अधिकतर मर्केंशिया के सदस्यों में पाए जाते हैं। किन में पाए जाते हैं? मर्केंशिया के सदस्यों में आपको स्केल्स पाए जाते हैं, ठीक है। ये आपकी जैसे इस तरह की संरचनाएं होती हैं, ठीक है, इनको कहते हैं पपड़ी लायक संरचना, ठीक है, पपड़ी के समान संरचनाएं इनकी बॉडी पे पाई जाती है, उन्हें क्या कहते हैं, स्केल्स कहते हैं। तो ये मोस्टली किसमें पाए जाते हैं आपके मर्केंसिया के पौधों में पाए जाते हैं। ये आपके शल्कीय हो सकते हैं, ठीक है, और झिल्ली में हो सकते हैं और बहुकोशिकीय होते हैं, शल्कीय, झिल्ली में और बहुकोशिकीय, ठीक है। ये एक कोशिका मोटे तथा एंथोसाइटिन रंजन की रंजक की उपस्थिति के कारण बैंगनी रंग के होते हैं। आपका जो रंजक है जिसके कारण इनका कलर बैंगनी है, वो रंजक आपको याद रखना है कौन सा आपका एंथोसाइटिन है। कौन सा है? एंथोसाइनिन है, एंथोसाइटिनिन, साइटिनिन है, ठीक है, हो जाएगा एंथोसाइटिनिन।
ये ये रंजक है आपका, क्या है? रंजक, जो कि रंग प्रदान करता है। क्या करता है? रंग प्रदान करता है। कौन सा रंग आपका? बैंगनी रंग, ठीक है, ये बैंगनी रंग देता है, ठीक है, किसको? स्केल्स को। ये सरल होते हैं, जीविकाकार तथा उपांगिका युक्त होते हैं। कैसे? सरल, जीविकाकार और आपके कैसे होते हैं? उपांगिका युक्त होते हैं। अगर हम सरल की बात करें तो यहाँ पर सरल आपके कैसे होंगे? सिंपल होंगे, ठीक है, और ये आपके किसकी तरह हो जाते हैं? ये आपके होते हैं जीविका आकार, ठीक है। किस तरह इनका आकार कैसा होता है? आपके जीभ के समान होता है, इसलिए इनको क्या कह दिया जाता है? जीविकाकार, ठीक है, या लिगुलेट, क्या कहते हैं इनको? लिगुलेट, ठीक है, क्या कहते हैं? लिगुलेट कहते हैं। दूसरा है आपका जीविकाकार उपांगिका युक्त। उपांगिका युक्त की अगर हम बात करें तो इसमें क्या होता है? इसमें आपका एक छोटा सा और उपांगिक निकल आता है, ठीक है, ऊपरी साइड पे क्या होता है? एक छोटा सा अंग निकल आता है, जिसे क्या कहते हैं? उपांगिका युक्त। और इनमें कुछ इस तरह की संरचनाएं आपको देखने को मिलती हैं, ठीक है, इसमें भी तो ये आपको ऊपर इसमें एक छोटा सा अंग और निकल आता है, इसलिए इनको कहते हैं उपांगिका युक्त, ठीक है, उपांगिका युक्त, या इनको कहते हैं अपेंडिकुलेट। क्या कहते हैं? अपेंडिकुलेट कहते हैं, ठीक है। रिक्सिया में अभ्यक्ष कहाँ होते हैं? अभ्यक्ष सतह यानी कि वेंट्रल सरफेस के उपांत तथा मर्केंशिया में अभ्यक्षक अभ्यक्ष सतह पर मध्य सिरा के दोनों ओर पंक्तियों में व्यवस्थित रहते हैं, ठीक है। ये लाइन आपको अच्छे से याद रखनी है कि रिक्सिया में कहाँ, रिक्सिया में क्या होता है? अभ्यक्ष सतह यानी कि वेंट्रल साइड पर, ठीक है, कहाँ? नीचे की सतह पर, ठीक है, यानी वेंट्रल और डोर्सल ये दो भाग होते हैं। वेंट्रल क्या होता है आपका? वेंट्रल की अगर हम बात करें तो ये वो भाग होता है जो जैसे मान लो आपकी रीढ़ की हड्डी है, उसके नीचे वाले भाग को क्या कहते हैं? वेंट्रल, ठीक है, ऊपर वाले भाग को क्या कहते हैं? डोर्सल कहते हैं। तो ये जो वेंट्रल होता है वो क्या कहलाता है? नीचे की, तो नीचे की सतह कहलाती है, ठीक है, वेंट्रल सरफेस या अभ्यक्ष सतह के उपांत तथा मर्केंसिया में ये कहाँ पाए जाते हैं? अभ्यक्ष सतह पर मध्य सिरा के दोनों ओर। कहाँ होते हैं? अभ्यक्ष सतह पर तो होते हैं, लेकिन कहाँ होंगे? मध्य सिरा के दोनों ओर, यानी कि उसके बीच वाले भाग के आपको दोनों ओर इस तरह से देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। और दो पंक्तियों में व्यवस्थित रहते हैं। कितनी पंक्तियां बनाते हैं? दो पंक्तियों में ये बटे रहते हैं। इनका एंथोसरोस एवं पेलिया में अभाव होता है, यानी कि एंथोसरोस और पेलिया में आपके नहीं पाए जाते हैं क्या? स्केल्स, ठीक है। तो ये हो गए आपके very short answer type question, और ये पहला यूनिट आपका खत्म हो चुका है। अब हम बात करेंगे अगले वीडियो में सेकंड यूनिट का पहला क्वेश्चन, जो कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन होगा। तो बने रहिए हमारे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching and share the video.